आज हम संख्याओं में तुलना करना सीखेंगे, अर्थात सबसे बड़ी संख्या, सबसे छोटी संख्या, आरोही क्रम में सजाना, अवरोही क्रम में सजाना इत्यादि। तो एक हम उदाहरण लेते हैं। सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें। एक उदाहरण की सहायता से हम इस पर चर्चा करेंगे। संख्याएँ लेते हैं। फोर एट फाइव सिक्स, दूसरी है फोर सिक्स फाइव सिक्स, तीसरी फोर एट फाइव सेवन और चौथी है एट फाइव सेवन। इसमें हमें बताना है सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या। आइए हम देखते हैं कैसे पता करते हैं। ये चार संख्याएँ हमारे पास हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अंकों को गिनेंगे, संख्याओं के अंकों को। तो हम देख रहे हैं ये चार अंक की संख्या है, ये भी चार अंक की संख्या है, ये भी चार अंक की संख्या है, लेकिन ये तीन अंक की संख्या है। तो निश्चित रूप से सबसे छोटी संख्या यही है। ये हमें मिल गई सबसे छोटी संख्या। अब हमें विचार करना है सबसे बड़ी संख्या, ये जांच करना है। तो सबसे छोटी संख्या तो हमने देख लिया, अब बाकी तीन बचे अंकों को हम देखते हैं, इसकी जांच करते हैं। तो हजारवें स्थान पर के अंक को देखते हैं। तो यहाँ सबसे दाहिनी ओर हजारवें अंक में यहाँ फोर है, यहाँ भी फोर है, यहाँ भी फोर है। चलिए ये तीनों तीनों संख्याओं में हजारवां अंक जो है बराबर है। अब सैकड़े के अंक को देखते हैं। तो यहाँ एट है, यहाँ सिक्स है, यहाँ एट है। यहाँ हमें मिल गया कि ये वाली संख्या इन दोनों से छोटी है। अब इस संख्या और इस संख्या के बीच तुलना करेंगे। तो अब हमने हजारवें अंक और सैकड़े अंक को देख लिया था। अब हम दहाई वाले अंक को देखते हैं। तो इस संख्या में भी दहाई में फाइव है और यहाँ भी फाइव है, तो ये भी बराबर हो गया। अब इकाई वाले अंक को देखते हैं तो यहाँ सिक्स है और यहाँ सेवन है, तो निश्चित रूप से ये वाली संख्या सबसे बड़ी संख्या है। तो हमें सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या मिल चुकी है। अब हम आगे दूसरे यहाँ। अब हम आरोही क्रम और अवरोही क्रम के बारे में जानेंगे। आरोही क्रम अर्थात एसेंडिंग ऑर्डर। आरोही क्रम में संख्याओं को कैसे व्यवस्थित करें, यह भी हम एक उदाहरण लेते हैं। फाइव सिक्स सेवन एट यानी पाँच हज़ार छः सौ अठहत्तर, five six six seven, five four three three, five eight zero one. ये चार संख्याओं में को हमें आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। आरोही क्रम का अर्थ है छोटे से बड़े की ओर, छोटी संख्याओं से बड़ी संख्याओं की ओर। इसे हमें इन संख्याओं को सजाना है ऐसे कि सबसे पहले सबसे छोटी संख्या, उसके बाद उससे बड़ी, उसके बाद उससे बड़ी और उसके बाद फिर उससे बड़ी। तो चलिए हम लोग इसको करते हैं, करके देखते हैं कैसे किया जाता है। आरोही क्रम, इन संख्याओं को हम आरोही क्रम में सजाते हैं। तो सबसे पहले हमें सबसे छोटी संख्या इसमें से चुनना होगा। अब हम सबसे पहले तो अंकों को गिनेंगे। ये संख्या भी चार अंकीय है, ये भी चार अंकीय है, ये भी चार अंकीय है, ये भी चार अंकीय है। तो ये चारे चारों संख्याएँ चार अंकीय हैं। तो अब हम इसके हजारवें वाले स्थान पर कौन सा अंक है इसको देखते हैं। तो ये भी यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, तो ये सभी बराबर हैं। अब सैकड़े वाले स्थान को देखते हैं तो यहाँ सिक्स या छः है, यहाँ छः है, यहाँ चार है, यहाँ आठ है, अर्थात ये सबसे कम हुआ। तो ये सबसे छोटी संख्या हमारी मिल गई फाइव फोर थ्री, पाँच हजार चार सौ तैंतीस। अब इससे बड़ी वाली संख्या इन तीनों में हम देखेंगे। ये तो हमारा हो गया। अब इन तीनों को देखेंगे तो आ, हम आ, ये हजारवें वाले में तो पाँच है ही, ये तो क्लियर है। सैकड़े वाले में यहाँ छः है, यहाँ छः है, यहाँ आठ है, यानी आ, ये बड़ी संख्या है। तो हम इन दोनों को देखेंगे। अब इन दोनों में छोटी कौन है, तो अब दहाई वाले में आएंगे, यहाँ सात है, यहाँ छः है। निश्चित रूप से ये वाली संख्या इन दोनों में छोटी है। तो ये आ गई हमारी फाइव सिक्स सिक्स सेवन और इसके बाद ये आएगी निश्चित रूप से। और हमने देखा था कि इन दोनों से ये बड़ी थी, सबसे बड़ी, तो ये हमारा सबसे अंत में आ गया। तो ये हमने इन संख्याओं को आरोही क्रम में सजाया। अब हम सीखेंगे अवरोही क्रम में सजाना। अवरोही क्रम यानी डिसेंडिंग ऑर्डर। इसे भी एक उदाहरण से हम स्पष्ट करते हैं। चार हजार छः सौ सतहत्तर, चार हजार तीन सौ पैंतीस, चार हजार आठ सौ इकतीस और नौ सौ सड़सठ। अवरोही क्रम का अर्थ ये है बड़े से छोटे की ओर, यानी सबसे पहले हम सबसे बड़ी संख्या लेंगे, उसके बाद उससे उसके छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी। तो इन चारों संख्याओं में हम सबसे पहले देखते हैं अंकों की, अंकों में अंकों की संख्या। तो ये चार अंकीय है, ये चार अंकीय है, ये भी चार अंकीय है, ये तीन अंकीय है। तो ये निश्चित रूप से सबसे छोटी हो गई। चलिए अब इन तीनों में देखते हैं सबसे बड़ी कौन है। तो ये हजारवें स्थान पर यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, तो ये तो बराबर हो गए। तो अब सैकड़े की जांच करते हैं तो यहाँ सिक्स है, यहाँ थ्री है, यहाँ एट है। इसका मतलब ये सबसे बड़ी संख्या हो गई। तो हमारा ये सबसे अवरोही क्रम में हमारी सबसे बड़ी संख्या हो गई चार हजार आठ सौ इकतीस। अब इन दोनों में हम देखेंगे तो निश्चित रूप से हजारवें स्थान पर यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, सैकड़े में ये छः है और ये तीन है। तो निश्चित रूप से इन दोनों में ये बड़ी है, तो ये हो गई इसके बाद वाली। और इन दोनों में ये बड़ी है तो ये वाली इससे छोटी है। सबसे पहले ही हमने देख लिया था कि अंकों की संख्या के आधार पर सबसे छोटी ये थी, तो सबसे अंत में ये आ गई। तो इस तरह से हमने देखा आरोही क्रम में सजाना, अवरोही क्रम में सजाना और सबसे बड़ी संख्या, सबसे छोटी संख्या कैसे हम पता करते हैं। अब अभ्यास के लिए प्रश्न है, इसे आप बनाएं और शेयर करें। इसको रखे रहो, हम्म कैमरा थोड़ी देर और रखें ताकि अच्छे से सभी बच्चे थोड़ा सा ऊपर करें कैमरा, एक बार में सारा आ जाए, थोड़ा सा थोड़ा सा, हाँ बहुत अच्छे। आप।